हेलो नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं F I G versus B T P की जो मैच है उसके बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम मैच के डिटेल्स के बारे में बात करेंगे, पिच रिपोर्ट के बारे में बात करेंगे, दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन किस तरह से रहेगी उसके बारे में बात करेंगे, कुछ प्लेयरों के स्टार्ट्स में दिखाऊंगा जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो, माई इलेवन सर्कल का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। और उसके बाद आखिर में ऑफकोर्स आपको मैं तीन ड्रीम इलेवन की टीम्स भी दिखाऊंगा जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं, या फिर ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूलें ताकि ये ऐसे ही वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू कर लेते हैं मैच की डिटेल से। सबसे पहले मैच है ई सी एस कार्ट कार्ट कार्टाक्सो पोर्तुगाल 2022 सीरीज का नाम है और ये इस सीरीज़ का तीसरा और चौथा मैच है। जी हाँ दोस्तों, तीसरा और चौथा इसीलिए बोल रहा हूँ कि इन्हीं दो टीमों के बीच लगातार दो घंटे के अंतर से दो मैचेस होने वाले। जैसे कि आप बात कर लेते हैं fighter CC versus brothers eleven Portugal के बीच ये मैच है, यानी F I G versus B T P के बीच ये मैच है। डेट और टाइमिंग की अगर बात करें तो ट्वेंटी एट ऑफ मार्च यानी आज ही के दिन शाम को पहला जो मैच है वो पाँच बजे होने वाला है और सेकंड जो मैच है वो सात बजे होने वाला है, यानी दो मैचेस इन दोनों के ही बीच है, यानी काफ़ी अच्छे अर्निंग करने का चांस है दोस्तों। तो ये वीडियो दोनों मैचेस के लिए रहेगा और पहली मैच का स्कोर कार्ड पर भी ज़रूर नज़र रखिएगा। वेन्यू की अगर बात करें तो at the at the Guchere cricket ground Almeria है। अब बात कर लेते हैं मैच की सबसे इम्पोर्टेंट हिस्से की, जो रहता है pitch report. The pitch at pitch at the Guchere cricket ground will be balanced one both the batsmen and bowlers can have their day the pitch. यहाँ पे मतलब ज़्यादा किसी को मतलब परेशानी नहीं होने वाली है, ना ज़्यादा गेंदबाजों को अच्छे ज़्यादा गेंदबाजी होगी, ना बल्लेबाजों को ज़्यादा। बैलेंस पिच है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों अच्छे से होगा, तो यहाँ पे कोई परेशानी नहीं है। और यह ये भी बताना थोड़ा मुश्किल है कि टॉस जीतकर कौन पहले बल्लेबाजी या गेंदबाजी ले सकता है। अब बात कर लेते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। तो सबसे पहले एफ I जी की प्रोबेबल इलेवन की बात कर लेते हैं, तो वो कुछ इस तरह से रह सकती है। P Singh, A Kolhar, J Prakash, M Singh, R Singh, Deepu M, M D Imran Hussain, Mandeep Singh, G Singh, J Kumar और जी ढिल्लॉन। इस तरह से रहेगी प्रोबेबल इलेवन FIG की। आप इसे प्रेडिक्टेड या फिर प्लेइंग इलेवन भी कह सकते हैं। अब बात करते हैं बीटीपी की प्रोबेबल इलेवन की, तो सबसे पहले आ, किस तरह से रहेगी, ओम ओमकार सिंह, जी सिंह, रवि ईश्वर, धीरज मिन्हास, प्रदीप एन, मनप्रीत सिंह, जी सिंह, संजीव कुमार, मोहम्मद शान, बलविंदर सिंह और अजय कुमार। इस तरह से रह सकती है प्रोबेबल इलेवन, प्रेडिक्टेड या प्लेइंग इलेवन बीटीपी की। तो अब बात करते हैं कुछ प्लेयरों के स्टैट्स में आपको दिखाऊंगा तो जिससे कि आपको अपनी खुद की एक विनिंग टीम बनाने में आसानी हो जाएगी, हेल्प हो जाएगी, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। हम इसे हॉट पिक्स या टॉप पिक्स कहेंगे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं फाइटर सीसी के प्लेयर के कुछ स्टैट्स की, जहाँ पे मेरे पास है डी दीपू एम, आठ मैचेस खेल चुके हैं, एक सौ चौंसठ रन बना चुके हैं, साथ ही साथ चार विकेटें भी ले चुके हैं। तो एक अच्छे ऑलराउंडर साबित हो सकते हैं, इनको मैं हॉट पिक्स में रख रहा हूँ। मनदीप सिंह की बात करें तो चौदह मैचेस में एक सौ इक्यानवे रन बना चुके हैं, गेंदबाजी नहीं करते, शायद विकेट नहीं है इनको एक भी, ये भी अच्छा हॉट पिक्स माना जा सकता है। पी सिंह की बात करें तो छः मैचेस में छत्तीस रन तो है ही, साथ ही साथ सात विकेटें भी इनको मिली है, तो ये दोनों मतलब बैटिंग और ज़रूरत पड़ने पर बैटिंग तो कर ही सकते हैं, साथ ही साथ गेंदबाजी काफ़ी बढ़िया कर सकते हैं। वी वीरेक की बात, वीरेंद्र विरेक की बात करें तो आठ मैचेस में उनतालीस रन है, तीन विकेट है, इनका भी देखा जाए तो ठीक ठाक ऑलराउंडर है, तो इनको भी आप ट्राई कर सकते हैं। अगर बात करें ब्रदर्स इलेवेंस की हॉट पिक्स की, तो वो तीन ही हॉट पिक्स मैं निकाल पाया हूँ। जी सिंह दस मैचेस पिचासी रन नौ विकेट, मोहम्मद शान चार मैचेस सात रन लेकिन विकेट छः मिली है दोस्तों अभी तक। बलविंदर सिंह चौदह मैचेस दो सौ छत्तीस रन आठ विकेट, काफ़ी बढ़िया ऑलराउंडर है, इनको हर टीम में लेना ज़रूरी रहेगा। तो ये थे कुछ हॉट पिक्स जिसे आप लेकर अच्छी एक विनिंग टीम बना सकते हैं, चाहे वो ड्रीम इलेवन का ऐप हो या फिर कोई दूसरा ऐप हो। अब चलते हैं ड्रीम इलेवन के ऐप पे और देख लेते हैं तीन ड्रीम इलेवन की विनिंग टीम्स, जिससे कि आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं मैच को हाईलाइट करके दिखा देता हूँ। ये वो दोनों मैच है, मैंने जो बताया था कि इन दोनों के बीच थोड़े अंतर से दो मैचेस है, तो ये दो मैचेस है। तो सबसे पहले मैच पर हमें क्लिक कर लेनी है जो करीब करीब चार घंटे बाद है। और अगर आपने अब तक यहाँ पे टीम नहीं बनाई तो क्रिएट टीम पर क्लिक कीजिएगा, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ।
जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊंगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, और आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन आप किसे बना सकते हैं वो भी मैं दिखाऊंगा। तो चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पर हम कीपिंग में आ चुके हैं और कीपिंग में हमारे पास अच्छे अच्छे ऑप्शंस है। तो सबसे पहले दो कीपर्स के साथ मैं जा रहा हूँ, एक कोहलर के साथ तो जा रहा हूँ, डी जी डिलॉन के साथ भी जा रहा हूँ। दोनों अच्छे कीपर है और काफ़ी बढ़िया क्रिकेट खेल सकते हैं, तो ज़रूर आप इन दोनों को लेंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। अब बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे वी सिंह को ऑफकोर्स लूँगा मैं, एन कुमार को ले रहा हूँ, एस कुमार को भी यहाँ पे ले रहा हूँ। तीनों अच्छे खासे बैट्समैन हैं और ज़रूर आपको अच्छी खासी बैटिंग करके दे सकते हैं। तो इसके बाद अब ऑलराउंडर की बात करें तो ऑलराउंडर में देख सकते हैं एम ए मनहास को ले रहा हूँ, जे कुमार को ले रहा हूँ और बी सिंह तो हमारे करीब करीब हर टीम में रहेंगे। इसके बाद गेंदबाजी की बात करें तो गेंदबाजी में देख सकते हैं जे प्रकाश है, ओ सिंह है और एम शान को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के हमारी पहले टीम अच्छी खासी बन चुकी है। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैं पहली टीम में जनता जनार्दन के साथ ही जाऊँगा, एम मनहास को कैप्टन बना रहा हूँ और बी सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। वैसे तो मैं चाहता था कि बी सिंह को कप्तान बनाना, लेकिन अभी फ़िलहाल इन, इन दोनों के साथ ही जाऊँगा एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। टीम प्रीव्यू कर लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, सबसे पहले कीपिंग की बात करें तो एक कोल्हार को मैंने लिया है, जी डिलोन को भी इस टीम में शामिल रखा है। दो कीपर के साथ जा रहा हूँ। पिछली अगली टीम में आ, आ, अगले दो टीमों में कुछ ना कुछ चेंजेस ज़रूर करूँगा मैं। बात करते हैं बैटिंग की तो एस कुमार है, एन कुमार है और वी सिंह है। इस तरह से तीन अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो दो कीपर लेने की वजह से हमारे पास तीन ही ऑप्शन बचे हैं, तो जे कुमार, बी सिंह और ए मनहास को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। अगर गेंदबाजी की बात करें तो ओ सिंह, एम शान और जे प्रकाश, तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी और संतुलित टीम लग रही है। तो आप इसे ऑफकोर्स ग्रैंड लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आप ऑफकोर्स इसे स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा यूज़ करेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, आपको अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, या फिर आप ग्रैंड लीग या स्मॉल लीग ज़रूर जीत सकते हैं। और उसके बाद एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप जितनी चाहे स्मॉल लीग लगा लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छी टीम बन चुकी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से अगर बात करें तो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने एक मैंने दोनों ऑलराउंडर्स को यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। दोनों बेस्ट ऑलराउंडर्स है, बैटिंग भी कर सकते हैं, गेंदबाजी भी कर सकते हैं, तो आपको डबल पॉइंट देंगे, यानी बैटिंग में और बॉलिंग में तो पॉइंट देंगे ही, साथ ही साथ कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने की वजह से डबल और डेढ़ गुना भी ये पॉइंट देने वाले। तो इसकी वजह से हमें ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट मिल सकते हैं, इसीलिए मैं इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। अगर आप चाहे तो किसी और को भी बना सकते हैं, लेकिन मुझे लगता है दोनों ज़्यादा बेस्ट रहेंगे। तो कुल मिला के काफ़ी बढ़िया टीम बन चुके हैं। ऑफकोर्स ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जगह स्मॉल लीग के लिए भी यूज कर सकते हैं। इस टीम को क्लोज कर लेते हैं और सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
दूसरी टीम की बात करें तो मैंने यहाँ पे एक ही कीपर को लिया है, एक कोल्हार को ही ले रहा हूँ, इसके अलावा किसी और को मैं अभी फ़िलहाल नहीं लेने वाला हूँ। बैटिंग की बात करें तो मेरे पास वी सिंह है, एन कुमार है, एम सिंह है, तो यहाँ पे भी मैंने एक चेंज कर लिया है, तो काफ़ी बढ़िया तीनों की तीनों बल्लेबाज फिर से। ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मेरे पास एक कीपर मैंने कम लिया तो चार ऑप्शन होने वाले थे। एम ए मनहास को लिया है, एम सिंह जे आर को ले रहा हूँ, जे कुमार को ले रहा हूँ और बी सिंह को ले रहा हूँ। इस तरह से चार ऑलराउंडर है, चारों अच्छी खासी बैटिंग और बॉलिंग दोनों कर सकते हैं, तो, तो आपको डबल फ़ायदा होने वाला है, इसीलिए मैंने इस तरह से किया है। गेंदबाजी की बात कर ले तो जयप्रकाश है, ओ सिंह है और एम शान, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाजों को भी मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो कुल मिला के काफ़ी अच्छे अच्छे चेंजेस करने के बावजूद हमारी टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और काफ़ी मजबूत लग रही है। अब फिर से कम कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने बी सिंह को बनाया है और vice captain M Singh J R को बनाया है। जी हाँ दोस्तों, दोनों बेस्ट है, ज़रूर आप इन दोनों पर भी भरोसा कर सकते हैं, दाव लगा सकते हैं। टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले तो बात करते हैं कीपिंग की। एक कोल्हार को लिया है मैंने, बाकी किसी और कीपर को नहीं ले रहा हूँ। अगर बात करें बल्लेबाजी में तीन ऑप्शन है, N Kumar, V Singh, M Singh. इस तरह से चार, तीन अच्छे खासे बल्लेबाज है जो अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और स्ट्राइक रेट भी अच्छा खासा रख सकते हैं। अगर बात करें ऑलराउंडर की तो पिछले टीम में तीन ही ऑलराउंडर ले पाया था, दो कीपर लिए थे, लेकिन इस बार एक ही कीपर ले रहा हूँ और चार ऑलराउंडर को इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। M Singh J R, J Kumar, B Singh और ए मनहास। इस तरह से चारों के चारों बेस्ट ऑलराउंडर है। ज़रूर आप इन चारों के साथ जाएंगे तो आपको ज़्यादा फायदा हो सकता है, आप ग्रैंड लीग जीत सकते हैं या ग्रैंड लीग में अच्छी खासी अर्निंग तो पक्का कर सकते हैं। गेंदबाजी की बात करें तो यहाँ पे भी ओ सिंह है, एम शान है, जे प्रकाश है। काफ़ी ज़बरदस्त टीम बन चुके हैं और इस टीम को मैं कहूँगा सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। हाँ, अगर आप एक ग्रैंड लीग लगा देते हैं उसके बाद अगर आपको स्मॉल लीग लगानी है तो आप ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग ज़रूर लगाइएगा क्योंकि ये टीम आपको ग्रैंड लीग जिता भी सकती है या फिर अच्छी खासी अर्निंग तो करा ही सकती है। चलिए दोस्तों, कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो जैसे कि आपको याद होगा पिछली टीम में मैंने बी सिंह को वाइस कैप्टन बनाया था, लेकिन उनको ही मैं इस टीम का कैप्टन बनाने वाला हूँ। जैसे कि पिछले ही टीम में बोला था मैंने कि मैं इनको बनाना चाह रहा था, लेकिन ज़्यादा लोगों ने उनको मनास को कैप्टन बनाया था, इसलिए उस टीम में मैंने उनको कप्तान बना लिया था। लेकिन यहाँ पे बी सिंह को कप्तान और एम सिंह जे आर को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। इनको भी काफ़ी लोगों ने पसंद दी है एज अ वाइस कैप्टन, तो इनको मैं कैप्टन भी बनाऊंगा और वाइस कैप्टन भी बनाऊंगा। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी अच्छी बन चुकी है। ज़्यादा से ज़्यादा नहीं, इस टीम को सिर्फ और सिर्फ ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके वेस्ट मत कीजिएगा। हाँ, अगर एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप स्मॉल लीग लगाना चाहेंगे तो ज़रूर लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ।
तीसरी और आखिरी टीम की अगर बात करें तो ए कोल्हार को ही ले रहा हूँ, लेकिन अगर आप चाहे तो यहाँ पे आर ईश्वर भी अच्छा ऑप्शन है और जी डिलॉन भी एक अच्छा ऑप्शन है। आप पर निर्भर करता है कि आप किसको लेना चाहते हैं। तो अभी फ़िलहाल मैं आर ईश्वर को लेके दिखा देता हूँ आपको। उसके बाद बैटिंग पर चलते हैं तो यहाँ पे चार ऑप्शन ले रहा हूँ मैं। वी सिंह को ले रहा हूँ, एन कुमार को ले रहा हूँ, एम सिंह को ले रहा हूँ और एस कुमार को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार अच्छे खासे बल्लेबाजों को मैंने इस टीम में चूज़ किया है, जो कि आपको अच्छे खासे बैटिंग करके अच्छे खासे पॉइंट दिला सकते हैं। ऑलराउंडर्स की बात करें तो यहाँ पे मैंने काफ़ी चेंजेस कर लिए। एम सिंह जे आर को ले रहा हूँ, बी सिंह को ले रहा हूँ और पी सिंह को भी मैं ले रहा हूँ। जैसे कि हॉट पिक्स में मैंने बताया काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहा इनका, तो इनको भी एक टीम में तो मैं कम से कम ज़रूर रखूँगा। तो इस तरह से ये तीन अच्छे खासे ऑलराउंडर ले लिए मैंने। गेंदबाजी पर चलते तो यहाँ पे तीन गेंदबाज है, जय प्रकाश, ओ सिंह और जी सिंह। जी हाँ दोस्तों, जी सिंह को भी अभी तक मैंने एक भी टीम में नहीं लिया था, इनको ज़रूर लूँगा। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन हम किसे बना सकते हैं। तो मैंने इस टीम का कैप्टन जैसे कि आप देख पा रहे हैं एम सिंह जे आर को बनाया, जिनको पिछले टीम का वाइस कैप्टन बनाया था, और यहाँ पे एम सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट है, दोनों आप इन दोनों के साथ जा सकते हैं। एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन आप इनको चूज़ कर सकते हैं। टीम प्रीव्यू करते हैं। सबसे पहले मैंने कीपिंग में यहाँ पे चेंज कर लिया, आर ईश्वर को ले रहा हूँ, इसके अलावा किसी और कीपर के साथ नहीं जा रहा हूँ। पहले टीम में दो कीपर लिए थे, वो हटके थे, उसके बाद एम कोल्हेर को लिया था, लेकिन इस टीम में मैं आर ईश्वर के साथ जा रहा हूँ। बैटिंग की बात करें तो यहाँ पे चार बल्लेबाज है, एस कुमार, एन कुमार और एम सिंह और ए वी सिंह। इस तरह से चार अच्छे खासे बैट्समैन है जो कि अच्छा खासा खेल सकते हैं, तो ज़रूर आपको अच्छे खासे पॉइंट मिलने वाले हैं इनकी वजह से। अगर बात करें ऑलराउंडर्स की तो पी सिंह है, एम सिंह है और बी सिंह है। यहाँ पे तीनों सिंह को मैंने यहाँ पे ले लिया है दोस्तों, तीनों बेस्ट ऑलराउंडर है और बैटिंग और बॉलिंग तीनों दोनों में अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो आपको काफ़ी फ़ायदा होने वाला है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो ओ सिंह है, जे प्रकाश है और जी सिंह है। यहाँ पे काफ़ी जी सिंह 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 काफ़ी है लोग, काफ़ी प्लेयर्स है सिंह के और ज़बरदस्त प्लेयर है सभी के सभी, तो आप ज़रूर इन सब के साथ जाएंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो कुल मिला के देख सकते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन मैंने एम सिंह जे आर को कैप्टन बनाया है, ये भी काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में आपको फ़ायदेमंद साबित हो सकते हैं और एम सिंह काफ़ी अच्छी बैटिंग कर सकते हैं और काफ़ी बढ़िया स्ट्राइक रेट रख सकते हैं, तो इसीलिए इनको वाइस कैप्टन बनाया। दोनों के दोनों बेस्ट है, आप ज़रूर इन दोनों के साथ जा सकते हैं एज अ कैप्टन और वाइस कैप्टन। फिर से कहूँगा दोस्तों, इस टीम को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, हाँ स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कीजिएगा, लेकिन एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद ही इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा। आप ऐसा भी कर सकते हैं, इन तीनों टीमों को एक ग्रैंड लीग और एक स्मॉल लीग दोनों के लिए यूज़ कर सकते हैं, मत जाने आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है।
आप ज़्यादा से ज़्यादा अर्निंग कर सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुके हैं। इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने चाहिए या फिर आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन सही नहीं है तो आप चेंजेस कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा। एक दो चेंजेस करेंगे तो ठीक है, लेकिन ज़्यादा चेंजेस करेंगे तो थोड़ा रिस्की साबित हो सकता है। साथ ही साथ अगर फिर से कहूँगा, अगर आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा और ये मेरी तीनों टीमें काफ़ी पसंद आएगी। अगर आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, शेयर कर लीजिए अपने दोस्तों के साथ, उनको भी थोड़ी अर्निंग हो। और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे वीडियो आप तक पहुँचते रहे। तो दोस्तों साथ ही साथ अपने टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि इन दोनों टीमों का पहला मैच है तो काफ़ी चेंजेस होने के चांसेस है। तो आपको चेंजेस मैं टेलीग्राम पे बताता रहता हूँ किसको ड्रॉप कर दिया गया है और उनकी जगह पे आप किसको ले सकते हैं, क्योंकि ये टीम दोनों की पहली है मैच तो ज़्यादा चेंजेस होने के काफ़ी चांसेस है, तो इसीलिए टेलीग्राम को ज्वाइन करना थोड़ा ज़रूरी है, तो ज़रूर कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, गुड बाय।